हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ आपका दोस्ट पुस्पेन सिंग फ्रॉम परिषद इस पब्रिकेशन फ्रेंट्स आज मैं इस वीडियो में आपके लिए एक नई खुशकवरी लेके आया हूँ और खुशकवरी ये है कि इलावाद हाई कोट की एक वेकेंसी फिर से आ गई है अभी तो गुरुप C, गुरुप D की वेकेंसी आई थी जिसके बारे मैंने आप उस साइड केल दी और आपने उस वीडियो को इतना देखा कि उसकी जो वाचिंग वो इतनी ज्यादा पहुच गी कि वन लाग मिनिट पहुच गी उसकी वाचिंग तो फ्रेंट्स के लिए मैं आप सभी लोगों का बहुत-बहुत सुक्रिया अदा करना चाहता हूँ तो आईए फ्रेंट्स से इसके बारें बात करते हैं कि अलाभाद हाई कोट्स अब फिर से कौन सी नई वेकंसी आ गई है तो फ्रेंट्स से इलाभाद उच्छ नया एलेस में जो इस बार भरती आई है वो APS की आई है ARO की आई है और drivers की आई है और पिसली बार जो मैंने आपको बताया था वो drivers D grade की निकली थी लेकिन इस बार जो driver है वो आपकी C grade की निकली हुए यानि की grade C में यानि grade 3 में ये driver की भरती आई हुई है तो आए फ्रेंड देखते हैं कि आखर ये APS होता क्या है तो फ्रेंड जो APS होता है इसका मतलब होता है additional प्राइबेट सेक्रेटरी तो फ्रेंड ये additional प्राइबेट सेक्रेटरी की जो पद है वो 23 पद है और इसका जो grade पे है वो 4800 रुपए है तो फ्रेंड यहाँ पे पदों की संक्या 23 है grade पे 4700 है और इसके लिए जो I.U. है वो 21 से 35 वर्फ के बीच मानी गई है इसमें योगता क्या है तो फ्रेंड इसमें आपको graduate होना है यानि यदि आप इसनातक है graduate है आपने BA, BSC, BCA कुछ भी आपने करके रखा हुआ तो आप इसके लिए अपनी केवाल है लेकिन साथ में इन्होंने ये मांगा है कि स्टेनोग्राफर में स्टेनोग्राफी जो होती है उसमें आपकी speed कम से कम 100 word per minute हो और प्लस उसके साथ ही typing आपकी 40 word per minute हो लेकिन बस इतनी अच्छी बात है कि दोनों English में मांगी है इसमें हिंदी में नहीं मांगी हुई है यानि कि इस्टेनोग्राफी भी English में चाहिए और टाइपिंग भी आपको English में चाहिए इसके बाद देखें इसमें जो ARO की पोस्ट है ARO का मतलब है Assistant Review Officer इस बाद आरो की पोस्ट इनों नहीं दी है तो इसमें Assistant Review Officer की जो पोस्ट है वो 270 पोस्ट है और यह 46 ग्रेट पे की जॉब है इसके लिए एज वही है 21 से 35 वर्स योगता क्या मांगी है तो फ्रेंट इसमें इसना तक मांगा हुआ है और साथ में कम्प्यूटर में O-Level का डिप्लोमा भी इनोंने मांगा हुआ है इसी तरह ड्राइवर में तो फ्रेंट ड्राइवर में जो भर्दी है वो टोटल 41 लोगों की होगी यानि किसे भी 41 वेकिंसी इसमें आई हुई है और जो इसका ग्रेट पे है वो सिर्फ और सिर्फ 900 रुपए है इसमें एज क्या मांगे तो फ्रेंट इसके लिए एज इनोंने 18 वर्स से लेके 35 वर्स के 20 की मांगी हुई है इसके लिए क्या लाइसन्स हो वो कम से कम 5 साल पुराना हो कम से कम 5 साल पुराना हो यानि इतना पुराना यह दिया आपके पास है तो आप ड्राइबर की पोस्ट के लिए अपलाई कर सकते हैं फ्रेंट इसका जो फॉर्म है वो 18-12-18 से स्टार्ट हो जाएगा और जो इसकी लास्ट रेट है वो 7 जनुरी है लास्ट रेटिस की 7 जनुरी 12-19 है और फॉर्म जो है वो 18-12-18 से प्रारंब हो जाएगा यानि कि आज कितनी तारिख है 17 तो कल से स्टार्ट हो जाएगा तो आगे आते हैं कि आखिर इसके लिए यदि आप APS या ARO के लिए आप एपलाई करना चाते हैं और आप जनुरर या OVC में हैं तो आपको कितनी फेस्ट दीनी पैड़ी थो फ्रेंस आपको 750 रुपर फ़ीड पे करनी पड़ेगी यदि आप जनुरर में हैं या फिर OVC में हैं यदि आप SCST हैं तो आपको 500 रुपीड पे करनी हैं इस तरह जैंडिके राइवर्स की बात की है और ये आपके जनरल और OVC के लिए है तो फ्रेंड्स ये रही जानकारी इसमें क्या स्लेबस पूछा जाएगा ये मैं आपको नेक्स वीडियो में बताऊँगा तब तक के लिए धेनेवाद